एक थी बुढ़िया उसका एक पोता था पोता रोज रात में सोने से पहले दादी से कहानी जुनता एक दिन मूसलाधार बारिश हुई ऐसी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी सारा गाउं बारिश से परिशान था बुढ़िया की जोपड़ी में पानी जगय जगय से टपक रहा था टिप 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 इस बात से बेखबर पोता दादी की गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था बुढ़िया खीज कर बोली अरे बचवार का कहानी सुनाएं इस टिप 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 वासे जान बचे तब ना पोता उठकर बैठ गया उसने पूछा दादी कि टिप टिप वा कोई है टिप टिप वा क्या शेर पांग से भी बड़ा होता है दादी छट से टपकते हुए पानी की तरफ देखकर बोली, हाँ बच्वा, ना शेरवा के डर, ना बगवा के डर, डर तर डर, टिप टिपवा के डर. सैयोग से मुसीबत का मारा एक बाग बारिश से बचने के लिए जोपड़ी के पीछे बैठा था. बेचारा बाग बारिश से घबराया हुआ था, बुढ़िया की बात सुनते ही वह और डर गया. अब ये टिप टिपवा कौन सी बला है, जरूर ये कोई बड़ा जानवर है, तभी तो बुढ़िया शेर बाग से ज़्यादा टिपटिपवा से डरती है. इससे पहले की वह और आकर वो मुझे पर हमला करे, मुझे यहां से भाग जाना चाहिए. बाग ने ऐसा सोचा और जटपट वहां से दुम दबा कर भाग चला. उसी गाउं में एद धोबी रहता था, वह भी बारिश से परिशान था. आज सुभह से उसका गधा खायब था. सारा दिन वह बारिश में भीगता रहा, और जगह जगह गधे को ढूंडता रहा, लेकिन वह कहीं नहीं मिला. धोबी की पत्नी बोली, जाकर गाउं के पंडित जी से क्यों नहीं पूछते, वे बड़े ज्यानी है, आगे, पीछे, सब के हाल की उन्हें खबर रहती है. पत्नी की बात धोबी को जच गई, अपना मोटा लठ उठा कर वह पंडित जी के घर की तरफ चल पड़ा. उस ने देखा कि पंडित जी घर में जमा बारिश का पानी उलीच-उलीच कर फेंक रहे थे. धोबी ने बिसबरी से पूछा, महराज, मेरा गधा सुभा से नहीं मिल रहा है, सेरा पोथी बाज कर बताईए तो वो कहा है? सुभह से पानी उलीच ते उलीच ते पंडित जी ठक गये थे. धोबी की बात सुनी, तो जुन्जला पड़े और बोले, मेरी पोथी में तेरे गधे का पता थे काना लिखा क्या, जो आ गया पूछने, अरे, जाकर ढूंड उसे किसी घड़ई पोकर में. जी, अच्छा. और पंडित जी लगे फिर पानी उलीच ने. धोबी वहां से चल दिया. चलते चलते वह एक तालाब के पास पहुचा. तालाब के किनारे उची उची घास उग रही थी. धोबी घास में गधे को ढूंडने लगा. किस्मत का मारा बेचारा बाग टिपटिपवा के डर से वहीं घास में छिपा बैठा था. धोबी को लगा कि बाग ही उसका गधा है. उसने आव देखा नताब और लगा बाग पर मोटा लठ बरसाने. बेचारा बाग इस अचानक हमले से एक दम घबरा गया. बाग ने मन ही मन सोचा. लगता है यही टिपटिपवा है. आखिर इसने मुझे धूंड ही लिया. अब अपनी जान बचानी है तो यह जो कहे जुपचाप करते जाओ. आज तुने बहुत परेशान किया है. मार मार कर मैं तेरा कचूमर निकाल दूंगा. ऐसा कहकर धूबी ने बाग का कान पकड़ा और उसे खीचता हुआ घर की तरफ चल दिया. बाग बिना चूंच पड़ किये भीगी बिल्ली बना धूबी के पीछे पीछे चल दिया. घर पहुचकर धूबी ने बाग को खूटे से बांध दिया और सो गया. सुबह जब गाउवालों ने धूबी के घर के बाहर खूटे से एक बाग को बंधी देखा तो उनकी आखी खुली की खुली रह गई. करheं पूब के बाहर खुली और सुब कर दो दो जो झाल झाल